5 अगस्ट 2019 ये वो तारीख है जब जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाया गया जिसके बाद प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी 7 मार्च को पहली बार जम्मू कश्मीर पहुँचे यानि आर्टिकल 370 हटने के 4 साल 7 महिने 3 दिन के बाद पीम मोधी जम्मू कश्मीर पहुचे पीम मोधी ने दोरे के दोरान शीनगर के बक्षी स्टेडियम में विक्सित भारत विक्सित जम्मू कश्मीर कारक्रम के तहट 6400 करूट रुपए से ज़्यादा की प्रोजेक्ट्स का उठगाटन किया एक हजार यवाओं को जॉब लटर भी दिये साथ ही यवाओं उद्यमियों से उगी काम्यावी किस्से और समस्याएं भी सुनी लेकिन क्या आप जानते हैं आर्टिकल 370 हटने के बाद जम्मू कश्मीर में कौन-कौन से बदलाव हो चुके हैं अगर नहीं तो चलिए हम बताते हैं जम्मू कश्मीर में तब से अब तक 6 बड़े बदलाव हो चुके हैं ये बदलाव हैं कौन से अब उन्हें विस्तार से जान लेते हैं आर्टिकल 370 हटने के बाद सबसे बड़ा बदलाव तो यही आया है कि देश के दूसरे राज़ों में लागू कई केंदरी कानून अब जम्मू कश्मीर के लोगों पर भी लागू हो चुके हैं इनमें बालविवा अधिनियम, सक्षा का अधिकार और भूमी सुदार जैसे कानून शामिल हैं राज में दशकों से रहरे वालमी की दलित और गोर्खा सम्दाय के लोगों को भी राज के दूसरे निवासियों के जैसे ही समान अधिकार मिल रहे हैं कुछ मुद्धों को छोड़ दे तो जम्मू कश्मीर के स्थानी निवासी और दूसरे राज्यों के नागरिकों के बीच यहां भी अधिकारब समान है इस राज्य के 334 कानूनों में से 164 कानूनों को निरस्त कर दिया गया है तो वही 166 कानूनों को समिधान के अनुरूप ढाला गया है बीते 20 फरवरी को पीम मोधी जम्मू कश्मीर में सलक और रेलवे कनेक्टिविटी के लिए कई प्रोजक्स का उधगाटन और सिलान्यास कर चुके है उन्होंने घाटी में पहले इलेक्ट्रिक ट्रेन और संगलदान स्टेशन के साथ 12 मुला स्टेशन के बीच रेलवे की सेवा को हरी जंडी दिखाई थी चेनाब नदी पर दुनिया का सबसे उंचा रेलवे ब्रिज भी तयार है अंजी नदी पर बन रहे देश के पहले केबल रेलवे ब्रिज का काम भी पूरा हो चुका है उधंपूर श्रीनगर बारा मुला रेल निंग प्रोजेक्ट के तहट बनाए गई ये पुल घाटी में विकास की नई राक हो लेंगे और कश्मीर घाटी देश के मुख्य रिल नेटवक से जुड़ जाएगी आर्टिकल 370 हटाये जाने के बाद जम्मू कश्मीर मार्च 2023 में ही प्रत्यक्ष विदेशी निवेश का पहला प्रोजेक्ट मिला था इस प्रोजेक्ट की कीमत करीब 500 करोड रुपे है प्रोजेक्ट के उद्घाटन के समय बताया गया था कि इससे कश्मीर में 10,000 लोगों को नौकरिया मिल सकेंगी यह प्रत्यक्ष विदेशी निवेश अरब अमीराद यानी UAE के MR ग्रूप की ओर से किया गया है इसका नाम Mall of श्रीनगर है अब घाटी में और प्रत्यक्ष विदेशी निवेश आने की उम्मीद है जिससे वहाँ के नौ जवानों के लिए रोजगार की नहीं रा खुलेंगी आर्टिकल 370 हटने की एक साल बाद ही जम्मू कश्मीर में सफलता पूरवक पंचाय चुनाव कराए जा चुके हैं साल 2018 में जब पंचाय चुनाव हुए तो इसमें 74.1 फीज़ी मद्दातों ने हिसा लिया था ऐसे ही साल 2019 में पहली बार Block Development Council चुनाव हुआ जिसमें आश्चार जनक रूप से 98.3 फीज़ी मद्दान हुआ था कश्मीर में एक बार फिर से पर्याटकों की भारी भीड उमड़ने लगी है सरकारी आकड़ों की माने तो केवल 2022 में 1.88 करोल पर्याटक घाटी पहुँचे इससे स्थानी बिजनेस के साथ ही ट्रेवल इंडस्ट्री को भी फायदा मिला 2021, 2022 और 2022 में बड़ी संख्या में पर्याटक कश्मीर पहुँचे इसमें कश्मीर के बागवानी सेक्टर को भी मिला ले जिसमें सेप का कारोबार भी शामिल है तो घाटी को करीब 20,000 करोड रुपए सालाने की आमदनी होती है 370 हटने के बाद घाटी में सुरक्षा बलोन चरम पंथियों पर सिकंजा कसने में काम्याभी हासिल की है पताया जाता है कि आर्टिकल 370 हटने के तीन साल बाद ही कश्मीर में सक्री चरम पंथियों की संख्या सबसे कम इस्तर पर पहुँच गई थी और तब इनकी संख्या लगबग 30 बताई गई थी जो पिछले 33 वर्षों में सबसे कम थी ओप्रेशन ओल आउट के दोरान बड़ी संख्या में चरम पंथी मारे जा चुके हैं कींद्र सरकार ने भी दावा किया था कि आर्टिकल 370 हटने के बाद घाटी में अलगावादियों का जनाधार खत्म हो रहा है साल 2018 में 58, 2019 में 70 और 2020 में 6 हुर्यत नेता हिरासत मिले गए थे 18 हुर्यत नेताओं को सरकारी खर्चवर मिलने वाली सुरक्षा वापस ले ली गई है अलगावादी संक्रण तैरी के हुर्यत पर प्रतिबंद भी लगाया जा चुका है इस खबर पर आपका क्या कहना है हमें कॉमेंट करके ज़रूर बता है और ऐसे ही खबरों के लिए बने रही है न्यूजएट इन इंडिया और जल्स के साथ